नमस्कार दोस्तों, आज हम दिल्ली मेट्रो का 10/4/2018 का पार्ट सेकंड को डिस्कस करेंगे। तो डियर फ्रेंड्स, यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे कि हमारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो आइए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। Question number question number twenty one, मध्यम वोल्टेज स्थापना प्रणाली के लिए वोल्टेज कितना होता है? मध्यम वोल्टेज स्थापना प्रणाली के लिए वोल्टेज होता है 125 वोल्टेज से अधिक। क्वेश्चन नंबर 22, माध्यमिक सेकेंडरी वाइंडिंग में वोल्टेज गिरावट उत्पन्न होती है, जो माध्यमिक वेस्टर्न सेकेंडरी वाइंडिंग में टर्मिनल वोल्टेज में गिरावट का कारण बनती है, जबकि प्राइमरी वोल्टेज स्थिर रहती है। नो लोड से फुल लोड तक वोल्टेज में होने वाली गिरावट को क्या कहते हैं? वोल्टेज रेगुलेशन कहते हैं। जब भी ट्रांसफार्मर में नो लोड से फुल लोड पर वोल्टेज में गिरावट होती है तो वह क्या कहलाता है? वोल्टेज रेगुलेशन, जिसको कैसे प्रदर्शित करते हैं? वी आर से इसको प्रदर्शित करते हैं। Question number twenty three, question number twenty three, एक घरेलू या औद्योगिक बिजली के स्थापन की खपत किलोवाट घंटे को मापने के लिए निम्न में से कौन से मीटर का इस्तेमाल किया जाता है? घरेलू या औद्योगिक बिजली की खपत को मापने के लिए सिंगल फेज एनर्जी मीटर का यूज किया जाता है। Question number twenty four, motor converter set पर मोटर एक जनरेटर सेट से बनाया गया समग्र उपकरण है जिससे युग्मित कपल किया जाता है। विद्युत और यांत्रिक दोनों तरीकों से मोटर जनरेटर सेट को क्या किया जा सकता है? कल्पित किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 25, खालिस्तान को ग्राइंडिंग करके टेपों को पुनः तेज किया जाता है, तो बांसुरी या फ्लूट्स को ग्राइंडिंग करके टेपों को पुनः तेज किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्मेचर वाइंडिंग को निम्नलिखित में से कौन से विकल्प से आर्मेचर कोर के सही और माप की वाइंड की जाती है? तो एलम एनमेल्ड तांबे के तार से आर्मेचर की वाइंडिंग को वेल्ड किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 27, ट्रायक खालिस्तान के बराबर होता है। ट्रायक है जो दो समांतर में जुड़े एससीआर के बराबर होता है, तो ट्रायक दो समांतर क्रम में जुड़े एससीआर के बराबर होता है। क्वेश्चन नंबर 28, पदार्थों में एक इकाई घन के विपरीत तरफों के बीच पारित होने वाले करंट में विद्युत पैदा हुए प्रतिरोध को खालिस्तान के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। पदार्थ का विशिष्ट प्रतिरोध, विशिष्ट प्रतिरोध किसे कहते हैं कि इकाई लंबाई और इकाई अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल में उत्पन्न रेजिस्टेंस क्या कहलाता है? विशिष्ट प्रतिरोध कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 29, एक डीसी शंट मोटर के 3 पॉइंट स्टार्टर में निम्नलिखित में से कौन से भाग में विद्युत चुंबक होती है जिससे फील्ड करंट द्वारा चुंबकीय या मैग्नेटाइज किया जाता है? तो किसमें होती है? नो वोल्ट कॉइल, इसको बोलते हैं N V C, no volt coil.
क्वेश्चन नंबर थर्टी, कोरोना खालिस्तान वोल्टेज पर होता है। कोरोना जो होता है ब्रेक डाउन वोल्टेज से कम यदि वोल्टेज हो जाएगी तो कोरोना का जो इफेक्ट है कोरोना वोल्टेज पर काम करने लग जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, इस अधिकतम एसी वोल्टेज जो रेक्टिफायर के एनोड और कैथोड के बीच सुरक्षित रूप से लागू की जा सकती है उसे क्या कहा जाता है? तो डियर फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन दिल्ली मेट्रो में क्या कर दिया गया था, इस क्वेश्चन को इग्नोर कर दिया गया था कैंडिडेट्स की वजह से। रीजन बताया गया है for the question descriptively found question and answer, so this question is ignore the all candidates. तो क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं, question number thirty two. Question number thirty two है, एसी पर डीसी मोटर चलाने के लिए आवश्यक परिवर्तनों की पहचान कीजिए। एसी व डीसी मोटरों को चलाने के लिए आवश्यक परिवर्तन क्या होते हैं? कम्यूटेशन का उन्मूलन, जो कम्यूटेशन किया जाता है उसका उन्मूलन के लिए एसी और डीसी मोटर के प्रचालन की आवश्यकता पड़ती है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, यूजेटी में एन क्षेत्र उतनी देर वोल्टेज विभाजक के रूप में काम करता है जब तक कि एमीटर क्षेत्र में एमीटर करंट की मात्रा है शून्य मूल्य में काम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित विकल्पों में प्रतिरोधकों के कार्यों को पहचानें। प्रतिरोधकों का कार्य क्या होता है? करंट के प्रवाह को रोकना। Question number thirty five, squirrel cage induction motor में प्रारंभिक torque, squirrel cage induction motor में प्रारंभिक टॉर्क खालिस्तान के कारण कम होता है। प्रारंभिक टॉर्क किसके कारण कम होता है? उच्च प्रारंभिक करंट एवं उच्च प्रारंभिक घटक के कारण स्क्वायरल केज मोटर में प्रारंभिक टॉर्क कम होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, एक मरकरी वेपर लैंप खालिस्तान से भरा होता है। मरकरी वेपर लैंप जो है पारा या मरकरी से भरा हुआ होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, एक आर्मेचर को शॉर्ट सर्किट या ओपन सर्किट किया जाता है तो यूनिवर्सल मोटर में क्या होगी? भारी स्पार्किंग होगी। यदि आर्मेचर को शॉर्ट सर्किट या ओपन सर्किट रखा जाए तो यूनिवर्सल मोटर में भारी स्पार्किंग होती है। Question number thirty nine, sorry thirty eight, electronics परिपथों में प्रयुक्त ट्रांजिस्टर एक होता है। इलेक्ट्रॉनिक परिपथों में प्रयुक्त ट्रांजिस्टर एक दीर्घ आयु उपकरण होता है, सबसे अधिक आयु मानी जाती है ट्रांजिस्टर की। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, सुरक्षित उपयोग के लिए पेपर से बने अवरोधक इंसुलेटर का अधिकतम कार्यकारी तापमान कितना होता है? नब्बे डिग्री सेंटीग्रेड होता है पेपर का इंसुलेशन तापमान। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, कोरोना का प्रभाव खालिस्तान द्वारा घटाया जा सकता है। तो कोरोना का प्रभाव कैसे घटाएंगे? कंडक्टर के बीच में अंतर को यदि बढ़ा दिया जाए तो कोरोना के प्रभाव को घटाया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, दो इलेक्ट्रोड वाले वाल्व को क्या कहते हैं? दो इलेक्ट्रोड वाले वाल्व को डायोड कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, निम्नलिखित जनरेटरों में से किस कुंडलन के दो भागों में बांटा गया है? कुंडलन को दो भागों में बांटा गया है। कंपाउंड जनरेटर में कुंडलन को दो भागों में बांटा गया है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, यदि रोटर और स्टेटर के घूमते चुंबकीय क्षेत्र को समान गति से घुमाया जाता है तो मोटर क्या होती है? सिंक्रोनस मोटर कहलाती है।
क्वेश्चन नंबर 44, विद्युत तारों और केबलों में इस्तेमाल किए जाने वाली संवहन सामग्री है। विद्युत तारों और केबलों में इस्तेमाल किए जाने वाली संवहन जो सामग्री है, चालन जो सामग्री है वो क्या कहलाती है? तांबा कहलाती है। क्वेश्चन नंबर 45, यदि करंट का मान लगातार एक क्षण से दूसरे क्षण परिवर्तित होता है तो इसे क्या कहा जाता है? तो इसे अल्टरनेटिंग करंट कहा जाता है, नियत समय पर ये चेंज होती रहती है। क्वेश्चन नंबर 46, ओम के नियम अनुसार, ओम के नियम अनुसार क्या होता है? प्रतिरोध का तापमान निरंतर होना चाहिए, टेम्परेचर फिक्स होना चाहिए इसका। क्वेश्चन नंबर 47, एक पोल से दूसरे पोल के प्रभाव से गुजरने पर आर्मेचर के करंट में परिवर्तन को क्या कहा जाता है? कम्यूटेशन कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 48, न्यूट्रल पॉइंट को अर्थ इलेक्ट्रोड से जोड़ने वाली कंडक्टर तार को क्या कहते हैं? अर्थ सप्लाइड कहते हैं। न्यूट्रल को अर्थ पॉइंट, अर्थ इलेक्ट्रोड से जोड़ने वाली जो कंडक्टर होती है उसे अर्थ सप्लाई कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 49, मैग्नेटाइजिंग या चुंबकीय बल के पीछे फ्लक्स घनत्व को लैगिंग को खालिस्तान कहा जाता है, हिस्टेरिसिस कहा जाता है फ्लक्स घनत्व के पीछे लैगिंग को। क्वेश्चन नंबर 50, निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण जनरेटर और ओम मीटर का संयोजन है? मैगर में क्या होता है? जनरेटर और ओम मीटर का संयोजन है। क्वेश्चन नंबर 51, निम्नलिखित में से कौन सी तरल रोधक की एक श्रेणी है? ट्रांसफार्मर तेल जो है वो तरल रोधक की एक श्रेणी है। क्वेश्चन नंबर 52, अर्थ इलेक्ट्रोड से जुड़ी तार को क्या कहा जाता है? अर्थ इलेक्ट्रोड से जुड़ी तार को अर्थ लेड कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 53, इंसुलेशन तरल, इंसुलेटिंग तरल पदार्थों को तीन श्रेणियों में वर्गीकृत किया गया है। उनमें से ट्रांसफार्मर तेल को खालिस्तान के रूप में वर्गीकृत किया गया, ट्रांसफॉर्मेशन तेल को खनिज तेल के रूप में वर्गीकृत किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 54, वाइंडिंग कुंडलन कॉइल के दो किनारों के बीच की दूरी फुल पिच वाइंडिंग से कम होती है तो उसे क्या कहा जाता है? फुल पिच वाइंडिंग से कम होती है तो उसे क्या कहेंगे? शॉर्ट पिच वाइंडिंग कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 55, जनरेटर के आर्मेचर कोर की लेमिनेशन प्राय कितनी होती है? 0.35 मिलीमीटर से 0.5 मिलीमीटर तक होती है जनरेटर के आर्मेचर कोर की मोटाई। क्वेश्चन नंबर 56, किस प्रकार की वाइंडिंग में कुंडलक कॉइल के शुरुआती और समाप्ति क्रिया कम्यूटेटर सेगमेंट से जुड़े होते हैं? सिंप्लेक्स वेव वाइंडिंग में कुंडलन के शुरुआती और समाप्ति क्रिया हैं जो कम्यूटेटर सेगमेंट से जुड़े होते हैं। Question number 57, question number 57, यदि एक तुल्यकालिक मोटर को सामान्य उद्दीपन के साथ चल रही है तो लोड बढ़ाने का परिणाम क्या होगा? आर्मेचर धारा में कमी हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर 58, यदि एक स्वचालित वोल्टेज रेगुलेटर एक ट्रांसफार्मर है जिसमें मुख्यतः ऑटो ट्रांसफार्मर खालिस्तान होता है, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर कहलाता है।
क्वेश्चन नंबर 59, ऑटो ट्रांसफार्मर आमतौर पर किस बिंदु पर टैप किए जाते हैं तथा उच्च प्रारंभिक टॉर्क आवश्यकताओं के लिए वोल्टेज का समायोजन किया जाता है? 50, 60 एवं 80% के लिए ये समायोजित किए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 60, डीसी मोटरों की गति को नियंत्रित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन से इस मोटर का इस्तेमाल किया जाता है? अर्धचालक उपकरण का इस्तेमाल किया जाता है, सेमीकंडक्टर डिवाइस एससीआर का यूज किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 61, स्लॉट में से स्लॉट्स के बाहर से गुजरने वाली लंबी विद्युतीय रोधक तार आर्मेचर वाइंडिंग में उपयोग होने वाले खालिस्तान शब्द की परिभाषा है। चालक कंडक्टर की परिभाषा क्या होगी? क्वेश्चन नंबर 62, यदि पीएन जंक्शन के पी टर्मिनल को नेगेटिव किनारे से जोड़ दिया जाए, एन टर्मिनल को पॉजिटिव किनारे से जोड़ा जाए तो ऐसा बायस क्या कहलाएगा? रिवर्स बायस कहलाएगा। क्वेश्चन नंबर 63, वाइंडिंग जो कम्यूटेटर के किनारे देखने पर वामावर्त दिशा में अग्रेसित होती है उसे क्या कहा जाएगा? रिट्रोग्रेसिव वाइंडिंग। ऐसी वाइंडिंग जो कम्यूटेटर के किनारे से यदि देखा जाए तो वामावर्त दिशा में, एंटी क्लॉकवाइज दिशा में अपने को अग्रसर होती हुई दिखाई दे तो उसे क्या कहेंगे? रिट्रोग्रेसिव वाइंडिंग कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 64, एक रोटरी कन्वर्टर किस प्रकार के कन्वर्टरों के अंतर्गत वर्गीकृत किया जाता है? रोटरी कन्वर्टर सिंगल फेज या थ्री फेज प्रकार के कन्वर्टरों के अंदर वर्गीकृत किया जाता है। किसी भी क्षण पर अल्टरनेटर क्वालिटी वोल्टेज या करंट की परिणाम को क्या कहा जाता है? तत्कालिक मूल्य कहा जाता है। किसी भी क्षण पर लिए जाने वाले मान को क्या कहते हैं? तात्क्षणिक मान कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 66, इलेक्ट्रोलाइसिस के दौरान किसी भी इलेक्ट्रोड से निकले पदार्थ का द्रव्यमान पारित होने वाली बिजली की मात्रा के अनुक्रमानुपाती होता है, उसे क्या कहते हैं? फैराडे का प्रथम नियम कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 67, दक्षिणावर्त दिशा में करंट के प्रवाह के कारण मेष में प्रतिरोधी बूंदें खालिस्तान के रूप में ली जानी चाहिए, पॉजिटिव बूंदों के रूप में ली जानी चाहिए। क्वेश्चन नंबर 68, निम्नलिखित में से कौन सा लचीला प्लास्टिक या सिल्क से कवर की गई तार के माध्यम से पेंडेंट लैंप को इंस्टॉलेशन के साथ जोड़ने के लिए उपयोग किया जाता है? सीलिंग रोज के साथ जोड़ने के लिए उपयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 69, विद्युत ऊर्जा की मात्रा को मापने के लिए निम्नलिखित में से कौन से मीटर का प्रयोग किया जाएगा? एनर्जी मीटर का यूज किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 70, निम्नलिखित में से कौन सा फ्रीक्वेंसी मीटर एक प्रकार का है? फ्रीक्वेंसी जो मीटर होगा वो इलेक्ट्रोडायनामिक फ्रीक्वेंसी मीटर है। क्वेश्चन नंबर 71, लाइटों और पंखों के लिए 250 वोल्ट तक ईएमएफ उत्पन्न करने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला छोटा अल्टरनेटर सामान्यतः सिंगल फेज अल्टरनेटर कहलाता है। क्वेश्चन नंबर 72, निम्नलिखित में से कौन सी सजावटी लाइटों में छिद्रावेशन फॉल्ट फाइंडिंग की तकनीकी होती है? टेस्टिंग लैंप के साथ सॉकेट में सप्लाई की जांच करना।
क्वेश्चन नंबर 73, जब बिजली समान मात्रा में अलग-अलग इलेक्ट्रोलाइसिस के माध्यम से माध्यम से पारित होती है तो इलेक्ट्रोड पर उत्पन्न होने वाले विभिन्न तत्वों की मात्रा उनकी रासायनिक तुल्य के अनुक्रम अनुपात में होती है। तो खालिस्तान वर्णित किया गया है, फैराडे के दूसरे नियम में इस चीज़ को वर्णित किया गया है। क्वेश्चन नंबर 74, निम्नलिखित में से कौन से जनरेटर में फील्ड और आर्मेचर के कारण पैदा होने वाला ओमिक ड्रॉप के कारण टर्मिनल वोल्टेज प्रेरित ईएमएफ से कम होता है? तो सीरीज जनरेटर में होता है। क्वेश्चन नंबर 75, बाएं हाथ के नियम तर्जनी अंगुली मध्यम अंगुली को तीन दिशाओं में विस्तारित किया गया है जो कि एक दूसरे से लंबवत होती हैं। कंडक्टर फील्ड की दिशा, करंट की दिशा और गति की दिशा को दर्शाती है। तो यह नियम किस में बताया गया है? फैराडे के बाएं हाथ के नियम में यह चीज़ बताई गई है। तो डियर फ्रेंड्स, यदि आपको हमारे वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे YouTube चैनल Jaishreestudy 2.0 को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे।